उज्जन में चार वर्षी मासुं का अपरंड कर दुशकर्म की कोशिश का मामला सामने आया आरोपी भी ना वाले गे परिजरों ने आरोपी को पकड़ कर पुलिस को सोब दिया है आपको बता दे कि मामला चिमन गज मंडी थानाक छेतर के गणेश नगर का है यहां चार साल की बच्ची घर के सामने खेल रही थी इसी बीच बच्ची की घर से थोड़ी दूर पर रहने वाले एक किशोर आया बच्ची को गोध में उठा कर ले गया माने बेटी की खोज मिन शुरू की खोजटे में मा कुछी दूर पर खंडा नुमा मकान में पहुची अंदर जाने पर कमरे में बच्ची के बोलने की आवाज आ रही थी और कमरे अंदर से बन था कमरे से बेटी की आवाज सुनकर वो दर्वाजा पीठने लगी दर्वाजा जब नहीं खुला तो पड़ोसियों को पुला लिया लोगों के आने के बाद दर्वाजा खोल कर किश्वर बाहर आया और भागने की कोशिश करने लगा लोगों ने उसे पकड़ लिया और पिटाई कर दी उसे पुलिस को सौब दिया टी आई अजिती वारी ने बताया कि आरोपी नावालिक है आरोपी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की गई है उज्जेन से विर्यंद शर्मा की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें